ओम नमो नारायना, ओम नमो भगवते वाशुदे भाई, जै श्री क्रश्ना, राधे राधे, जै मातादी आज जानकारी लेके आए हैं, पिछले वीडियो से आंगे भाग दो के बारे में दीपक में फूल बनता है, फिर भी मनो कामना पूर नहीं हो रही है, क्या कारण है? या जीवन में परेशानिया बनी हुई है, उसका क्या कारण है? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक निवेधन है, अगर आप चैनल पे नहीं हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजेगा, जिससे आने वाली वीडियो आपको पहले मिल जाएगी आज जानेंगे कि अगर आपके दीपक में फूल बनता है, मनो कामना पूर नहीं हो रही है, तो इसका क्या कारण हो सकता है? पिछले वीडियो में हमने बात की थी, कि कभी कभी हमारे ग्रवों की दसा सही नहीं चल रही होती है, इस कारण से हमारे जीवन में बहुत जादा उथल पूथल होती रहती है, या हमारे जीवन में कश्ट मिलते रहते हैं, हमारी मनो कामना पूर नहीं होती है, हम जो चाहते वो हो नहीं पाता है, इस तरह की चीजे जीवन में घटित होती हैं, आपके जीवन में भी ऐसा कुछ घटित होता होगा, मेरे जीवन में भी ऐसा कुछ घटित होता रहता है, इसी तरह से एक बात मैंने आपको और बताई थी, अगर घर में मंदिर की दिशा सही ना हो, अगर घर में देविस्थान में मंदिर नहीं रखा जाता है या देविस्थान से हम कहीं मंदिर को और जगे रख देते हैं या देविस्थान में लेटिन बातरूम वगएरा बना देते हैं तो भी घर में परिशानिया बनी रहती हैं मनो कामनाय पूर्ण नहीं होती हैं परिशानिया बनी रहती हैं ये भी कारण होता है इसी से बढ़ते हुए आगे चल्चा करेंगे कि मंदिर की जो दिसा है वो उत्तर पूर भी होनी चाहिए कभी कभी ऐसा होता है अज्यानता बस हो जाता है कि हम मंदिर को दच्छिन पच्छिम की दिसा जो होती है वहाँ पर रख देते हैं जिसे राश्या स्कोन बोलते हैं, तच्छिन और पच्छिम की बीच की दिसा, उसको राश्या स्कोन बोलते हैं, तो वहाँ पे हम कभी-कभी मंदिर को रख देते हैं, मंदिर वहाँ पे बिल्कुल गलती से भी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि वह राश्या स्कोन है, वहाँ प पूजा पाट करते हैं तो सकरात्मक ओजा पैदा नहीं होती है नकरात्मक ओजा ही पैदा होती है तो ऐसे में अगर फूल भी बनता है आपको संकेत भी मिलता है तो कहीं नहीं होती है या जीवन में परिशानिया बनी रहती है कभी-कभी ऐसा भी होता है जैसे हम लोग मंदिर में जो दीपक जलाते हैं तो दीपक की जो बाती की दिशा होती है उस बाती की दिशा को हमेशा आप उत्तर या पूर्व में रखें पस्छिम में भी नहीं रखनी चाहिए और हमें दच्छिन में भी कता ही नहीं रखनी चाहिए हमको हमेशा उत्तर की दिशा में या फिर पू बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास में गोलवाला दीपक जिसमें बीच में दीप प्रजुलित होता है उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है उसको आप कैसे भी रख सकते हैं उसके लिए कोई परिसानी नहीं है तो इस बात के विश्यश ध्यान रखना चाहिए इसी तरह ऐसे जैसे हम मंदिर में कभी पूजाव करते हैं तो अगरवत्ति जलाते हैं कहीं पे भी किसी विश्यास में अगरवत्ति जलाने का नियम नहीं लिखा हुआ है कहीं पे ऐसा नहीं लिखा है कि आप अगरवत्ति जलाए हैं सभी जगे आपको धूब दीप के बारे में ही जानका तो ऐसे में अगर आप घर में अगरवत्ति जला रहे हैं आप अपने स्रद्धा मन से जला रहे हैं आप कोशिस तो सब कुछ सही करें लेकिन जीवन में परिसानिया का कारण एक ये भी हो सकता है तो हमें अपने मंदिर में हमेशा धूप का प्रियोग करना चाहिए या दीप क करिये लेकिन अगर बत्ति का प्रियोग ना करिये अगर बत्ति मत जलाईए वहां पर हमेशा धूप ही जलानी चाहिए तो एक कारण एक ये भी हो सकता है और बहुत सारे छोटे-छोटे कारण भी होते हैं कभी-कभी क्या होता है जैसे हम अगर अपने माबाप की सेवा नही ऐसा हो सकता है कि हमें उनका आसिरवात प्राप्त नहीं होता है और हम अपनी जीवन में सफलता हैं प्राप्त नहीं कर पाते हैं कभी किसी वज़े से कभी किसी वज़े से अगर हम उनकी अवैलना करते हैं या उनको समान नहीं दे पाते हैं तो भी हमारे जीवन में कष्टो का जो समय हो वो चलता रहता है बहुत सारी चीने अच्छी होने के बाद भी हमको उसका फल नहीं मिल पाता है इसका एक कारण यह भी हो सकता है इसी तरह से हमें महलाओं का भी बहुत सम्मान करना चाहिए हमें महलाओं को किसी भी रूप में पताडित नहीं करना चाहिए चाहें आपकी मा हो चाहें बहन हो या कोई आपके साथ में काम करने वाली महला हो कभी भी उनके सम्मान से हमें छेलचार नहीं करनी चाहिए उनको सम्मान देना चाहिए और उनको सम्मानित नजर से ही देखना चाहिए एक कारण ये भी हो सकता है और बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे कारण भी होते हैं जिनकी वज़े से हमारे जीवन में परिसानिया बनी रहती है कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे जो कुल देवी देवता होते हैं वो भी हमसे रोष्ट हो जाते हैं अज्ञानता बस जैसे हम उनको कभी पूज नहीं पाते हैं या उनको भोग अर्पित नहीं कर पाते हैं या नित्य पूजा में उनका ध्यान नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं इसका भी बुरा प्रभाव हमारे जीवन पे पड़ता है क्योंकि अगर हमारे जो पुर्खे हैं जो पित्र बगएरा हैं या कुलदेवी हैं कुलदेवता हैं वो अगर आपसे रुष्ट हो जाएंगे तो भले ही आपके जीवन में चाहें किती भी अच्छी चीज़े चलती रहें वो आपके जीवन में प्रॉबलम क्रियेट कर ही देंगी आपके ग्रहे कितने भी अच्छे बने रहें आपके जीवन में समस्याइं बनी ही रहेंगी तो इस बात को भी आप ध्यान रखिए अपने जो बड़े बुड़े हैं उनसे कुल देवी देवताओं के बारे में जानकारी अवस्य लीजे और उनकी पूजा अगर आप नहीं करते हैं तो पूजा करना सुरू कर दीजे अगर आप उनके बारे में जानिये जो आपके बड़े बुड़े हैं और उनकी पूजा अवस्य करिए उनको भोग अर्पित करिए उनके लिए दीपक जलाईए और उनको नमन करिए और कान पकड कि उनके सामने गलती विश्योकार करिए कि हमसे अज्यानता बस यह गलती हो गई थी हम आपको आपकी पूजा नहीं कर पाये थे हमसे कुछ इस तरह से गलती हो तो हमें छमा करना हमारे उपर अपनी करपा बनाये रखना तो हो सकता है कभी-कभी जीवन में इस तरह से भी हो ज कर जाते हैं और एक चीज और भी ध्यान रखिए कभी अपने काम की बढ़ाई किसी से मत करिए इसलिए क्योंकि जब भी आप अपने काम की बढ़ाई करते हैं तो कहीं ना कहीं दूसरे लोगों की गलत नजर आपके काम पे लग जाती है कोई भी काम का सुभारम करने से पहल सफलता पाने से पहले किसी को मत बताईए क्योंकि जब आप सफल हो ही जाएंगे तो लोग जान ही जाएंगे कि आप सफल हो गए वह सबसे बैटर होगा अपने मुझ से अपनी सफलता का बखान जादा नहीं करना चाहिए इससे लोगों की बुरी नजर भी लगती है जिससे आ कमेंट्स करिएगा कमेंट्स में जय माता दी जय श्रीक्रश्ना ओम नवश्वाय लिखेगा विलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जय श्रीक्रश्ना